हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Rdclasses में। आशा करता हूं कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे और हमारे साथ मैथ की क्लास को जो है पूरे एंजॉय के साथ पढ़ रहे होंगे। तो प्यारे बच्चों, इसके पहले वीडियो मैंने आप सभी लोगों को चैप्टर नंबर एक से लेकर के चैप्टर नंबर चार के जो भी क्वेश्चन उनको हल करा दिए हैं। यदि आपने उसको नहीं देखा है तो आप class 10 math नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ पे जा कर के देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं समांतर श्रेणी, जो हमारा चैप्टर नंबर 5 है। तो वीडियो को शुरू से करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है, इसलिए आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। और साथ ही में यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि आपको इस चैनल के माध्यम से कक्षा 10 के गणित और विज्ञान दोनों ही सब्जेक्ट को पूरे अच्छे तरीके से आपके बोर्ड एग्ज़ाम 2025 से पहले कंप्लीट कराया जाएगा। तो चलिए हम लोग अपने लेसन की तरफ चलते हैं। और ये हमारा चैप्टर नंबर 5 है, समांतर श्रेणियाँ। तो समांतर श्रेणी का जो, जो है, हम प्रश्नावली स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को कुछ बेसिक चीज़ें बताना चाहते हैं, जिससे आपको जो प्रश्नावली है बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगी। तो चलिए हम लोग उन बेसिक चीज़ों को पहले जानते हैं। तो बच्चों, ये समांतर श्रेणियाँ, जिन्हें हम लोग अंग्रेजी में arithmetic progression कहते हैं, और इसे हम लोग शॉर्ट फॉर्म में ap से दिखाते हैं, ठीक है ना। ap से ही लिख दिया जाता है, क्योंकि समांतर श्रेणी लिखने में भी बड़ा है और इंग्लिश में अगर arithmetic progression लिखे तब भी बड़ा है, इसलिए हम लोग इसे ap से दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यह जानते हैं कि समांतर श्रेणी किसे कहा जाता है, समांतर श्रेणी क्या होती है। तो बच्चों, समांतर श्रेणी का मतलब होता है कि संख्याओं की एक ऐसी सूची जिसमें एक संख्या में कोई निश्चित संख्या जोड़ने या घटाने पर अगली संख्या प्राप्त हो, उसे हम लोग समांतर श्रेणी कहते हैं, ठीक है। यानी कि ऐसी मतलब अगर कोई संख्या है और उनकी एक सूची बना दी गई है, तो बहुत सारी संख्याएं हैं जिनकी एक सूची बनाई गई है, और यह सूची इस तरह से है कि एक संख्या में कोई एक निश्चित संख्या जोड़ने पर ही या घटाने पर ही अगली संख्या प्राप्त होती है, तो उसे हम लोग समांतर श्रेणी कहते हैं, ठीक है ना। जैसे हमारे पास, हम आपको तीन एग्जाम्पल यहाँ पे देते हैं। एक एग्जाम्पल है हमारा 2, 4, 8, 10, 14, 16, 20, 24, 21, ये हमारा पहला एग्जाम्पल है, ठीक है। ऐसे डॉट डॉट करके चल गया है। दूसरा हमारे पास है 3, 6, 9, 12, 15, 18 और इस तरह से बहुत दूर तक चला जाएगा। तीसरा एग्जाम्पल है हमारे पास 100, अंठानवे, छियानवे, चौरानवे, बानवे, नब्बे और ये भी ऐसे ही आगे तक आएगा, ठीक है। तो अगर हम लोग पहले एग्जाम्पल की बात करते हैं तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, देखिए कि 2 में 2 जोड़ेंगे तो 4 आएगा, चार में जब हम लोग चार जोड़ेंगे तो आठ आएगा और फिर आठ में जब हम लोग दो जोड़ेंगे तो दस होगा। दस में फिर हम लोग चार जोड़ेंगे तो सोलह होगा। सोलह में फिर दो जोड़ेंगे, चौदह में फिर जोड़, दो जोड़ेंगे तो यहाँ पे हमारा सोलह होगा और सोलह में फिर चार जोड़ेंगे तो बीस होगा। बीस में जब हम लोग फिर चार जोड़ेंगे तो चौबीस होगा। चौबीस में फिर हम लोग कितना कम करेंगे, तीन जब कम कर देंगे तो हमारा इक्कीस हो जाएगा। ठीक, दूसरी जो श्रेणी हम देख रहे हैं कि तीन में तीन जोड़ेंगे तो छः होगा, फिर छः में तीन जोड़ेंगे तो नौ होगा, नौ में तीन जोड़ेंगे तो बारह होगा, बारह में तीन जोड़ेंगे तो पंद्रह होगा और फिर पंद्रह में हम तीन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, अट्ठारह। तीसरा जो हमारे पास है, सौ में से यदि हम लोग दो घटा देते हैं, कम कर देते हैं तो अंठानवे हो जाएगा। अंठानवे में से दो कम कर देते हैं, छियानवे हो जाएगा। और फिर यहाँ से दो कम करेंगे चौरानवे, फिर यहाँ से दो कम कम करेंगे बानवे और फिर यहाँ से दो कम करेंगे तो नब्बे, इस तरह से आगे चलेंगे, ठीक है ना। तो जैसा कि हम पहली सूची में क्या देख रहे हैं कि पहली संख्या में हमने दो जोड़ा है, फिर अगली में चार जोड़ा है, फिर अगले में दो जोड़ा है, फिर चार जोड़ा है, फिर दो जोड़ा है, फिर चार जोड़ा है, फिर चार जोड़ा है और फिर तीन घटा दिया है, ठीक। लेकिन इसमें हम क्या प्राप्त करते हैं, देखिए सब में तीन तीन ही जोड़े गए हैं, सब में देखिए सब में तीन जोड़ा गया है और इसमें जो है सब में से दो घटाया गया है, तब हमको अगली संख्या प्राप्त हुई है। और यहाँ पे कहीं हमने दो जोड़ के अगली संख्या प्राप्त कर लिया, कहीं चार जोड़ के प्राप्त कर लिया, तो कहीं हमने तीन घटा करके प्राप्त कर लिया है। लेकिन यहाँ पे हमको अगली संख्या प्राप्त करने के लिए क्या किया किया है, सब में तीन तीन जोड़ा है और यहाँ पे सब में दो दो घटाया है। तो जहाँ पे ये कंडीशन होगी और ये कंडीशन होगी कि कोई समान संख्या ही जोड़ करके अगली संख्या प्राप्त की जाएगी, कोई या कोई समान संख्या या कोई निश्चित संख्या ही घटा करके अगली संख्या प्राप्त की जाएगी, उसी इस तरह की जो सूची बनेगी उसे हम लोग कहेंगे समांतर श्रेणी या एपी उसे बोला जाएगा। तो इसका मतलब है कि ये वाला जो हमारा सूची बना है वो एपी है, समांतर श्रेणी है। ये दूसरी वाली जो सूची बनी है वो भी हमारा एपी है या समांतर श्रेणी है, लेकिन हमारा जो पहला जो सूची बना है वो समांतर श्रेणी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें अगली संख्या प्राप्त करने के लिए हम अलग-अलग संख्याओं को जोड़ रहे हैं या घटा रहे हैं। लेकिन इनमें हम क्या कर रहे हैं कि अगर हमको अगली संख्या प्राप्त करनी है तो कोई निश्चित संख्या को ही जोड़ा गया है या कोई निश्चित संख्या को ही घटाया गया है। तो इसी को हम लोग कहते हैं बच्चों समांतर श्रेणी और इसे हम लोग एपी से जो है प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो अगर बच्चों जैसे हमने ये संख्याएं ली थी सौ, अंठानवे, छियानवे, चौरानवे, ये सब सूची की संख्याएं हैं, ठीक है ना। जो हमने सूची लिया है इसकी ये संख्या है, सौ है, अंठानवे है, छियानवे है, चौरानवे है। तो ये सभी जो संख्याएं होती हैं इसे हम लोग कहते हैं पद। ये सब समांतर श्रेणी की पद हैं, सौ, अंठानवे, छियानवे, चौरानवे, बानवे, नब्बे और इसमें तीन हो गया, छः हो गया, नौ हो गया, बारह हो गया, पंद्रह हो गया, ये सभी के सभी क्या है हमारी समांतर श्रेणी के जो है पद हैं, ठीक है। इंग्लिश में इसे हम लोग टर्म कहते हैं, अंग्रेजी में इसे टर्म बोला जाता है और हिंदी में हम लोग इसे पद कहते हैं, ठीक है। इसके बाद चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो जैसे हमने कोई एक टर्म या एक पद लिया था या कोई एक संख्या लिया था सौ, वैसे ही मान लेते हैं हमारे पास एक संख्या है ए, और यहाँ पे हम क्या कर रहे थे, देखिए सब, जैसे यहाँ पे हमने तीन लिया था, हमने फिर तीन जोड़ा तो छः हुआ, छः में तीन जोड़ा तो फिर नौ हुआ। तो ऐसे ही हमने एक जो है अलग संख्या का चयन किया है डी का, जो हम सूची के प्रत्येक पद में जोड़ रहे हैं और हम एक समांतर श्रेणी बना रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि समान संख्या ही जोड़ना है। हमने पहले ए ए में डी जोड़ा तो ए प्लस डी बना, फिर ए प्लस डी में डी जोड़ेंगे, फिर उसके बाद हम लोग A plus D plus D में फिर डी जोड़ेंगे, ऐसे ही हम लोग आगे करते हुए चले जाएंगे। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि ये हमारा ए हो गया, फिर ये ए प्लस डी हो गया, ये ए प्लस टू डी हो गया, और ये ए प्लस क्या बना, थ्री डी हो गया, और ये इस तरह से हमारा आगे की तरफ जो है हो जाएगा। तो ये जो स्वरूप बन रहा है, ये जो हमारा चीज़ बन रहा है, इसे हम लोग कहते हैं समांतर श्रेणी का जो है व्यापक रूप। ये हमारे समांतर श्रेणी का व्यापक रूप होता है A, A plus D, A plus two D, A plus three D, और इस तरह से डॉट डॉट करते हुए चला जाता है, और इसे हम लोग बोलते हैं समांतर श्रेणी का व्यापक रूप, ठीक है। तो ये हमारा समांतर श्रेणी का व्यापक रूप हो गया। इसके बाद अगर हमारे पास एक ap है, एक समांतर श्रेणी है, और ये इसके पद हैं A one, A two, A two दूसरा पद हो गया, ए थ्री तीसरा पद हो गया, ऐसे ए फोर चौथा पद हो गया, ऐसे करके इसके जो है बहुत सारे इसमें पद हैं, एन तक चले गए हैं, ठीक है ना। एन, एनवा पद, या इसको ए एन लिख दें, मतलब इसका बहुत ही दूरी तक इसको हम लेकर के चले गए ए एन तक, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं बच्चों, इसका जो प्रथम पद है, ये प्रथम पद ए वन, ठीक है ना, इसका प्रथम पद ए वन है। अगर हम व्यापक वाले से तुलना करते हैं तो ए वन किसके बराबर प्राप्त होता है, ए के। देखिए ए के बराबर ए वन है, इसका मतलब है कि कोई भी अगर हमारा समांतर श्रेणी है तो उसके प्रथम पद को हम लोग ए से दिखाते हैं, ठीक है। फिर ऐसे ही हमारा जो दूसरा पद है ए टू, तो ए टू किसके जगह पे, ए प्लस डी के जगह पे है। ए टू बराबर क्या है, ए प्लस डी। ऐसे ही हमारा जो तीसरा पद है ए थ्री, तो ये देखिए ए थ्री किसके जगह पे है, ए प्लस टू डी के। फिर ऐसे ही हमारा जो फोर्थ वाला पद है, चौथा पद, और वो क्या है, ए फोर, और ये ए फोर किसके जगह पे है, ए प्लस थ्री डी के। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें आप कॉमन देख रहे होंगे। देखिए अगर ए टू है तो ए प्लस डी लिखा गया है, ए थ्री है तो ए प्लस टू डी लिखा गया है, ए फोर है तो ए प्लस थ्री डी लिखा गया है। अगर हम लोग थोड़ा इसे आगे की तरफ बढ़ाते हैं तो ए प्लस डी को लिख सकते हैं ए प्लस दो माइनस एक डी, क्योंकि देखिए दूसरा पद था और दूसरे के लिए हमने क्या किया है, डी का जो गुणांक है वो हमेशा एक कम कर दिया, दो में से घटेगा तो एक हो जाएगा, ठीक।
यहाँ पे आप और अच्छे समझ पाएंगे, ए प्लस ये टू डी है ना, तो टू डी को क्या लिख सकते हैं, तीन माइनस एक लिख सकते हैं, तीन में से एक घटेगा तो होगा। देखिए तीसरा पद था, तीसरे में से एक घटाए तो दो बन गया। फिर ऐसे ही अगर हमारा चौथा पद है तो चौथे पद के लिए हम क्या करेंगे कि चार में से एक घटा देंगे। देखिए तो चार में से घटेगा तो ये तीन बन जाएगा। यानी कि इसका मतलब क्या होगा कि जो डी का गुणांक है वो हमेशा इसमें से एक कम करके रखा जा रहा है ना, इसीलिए यहाँ पे घटा रहे हैं, चार में से एक घटेगा। तो ऐसे ही अगर हमारे श्रेणी में एन पद हैं, देखिए ए एन है, अगर हमारे श्रेणी में एन पद हैं तो एनवा जो पद हो जाएगा, एनवा पद, जिसे हम लोग ए एन से दिखाएंगे, ए एन बराबर हो जाएगा ए प्लस एन माइनस एक इंटू डी, क्योंकि हम हर पद के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक घटा दे रहे हैं तो एनवा पद है, इसके लिए हम क्या करेंगे कि इसमें से एक घटा देंगे, ये हमारा फार्मूला बन जाएगा ए एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक इंटू डी, ठीक है। और यहाँ पे जो है हमारा, जहाँ ए एन का मतलब हो गया एनवा पद, ए एन का मतलब हो गया एनवा पद, ए को हम लोग बोलेंगे प्रथम पद, ठीक है। एन, ये जो आपका ब्रैकेट के अंदर एन है, इसे हम लोग बोलते हैं पदों की संख्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं पदों की संख्या, ठीक है। और ये फिर जो हमारा डी है, ये जो डी है इसे हम लोग बोलते हैं सार्व अंतर बोलते हैं इसे। तो अभी हम लोग सार्वंतर के बारे में पढ़ेंगे कि सार्वंतर क्या होगा, ठीक है ना। तो आशा करते हैं कि इतनी चीज़ें जो है आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, पहले सार्वंतर के बारे में ही जानते हैं कि सार्वंतर क्या होता है, ठीक है बच्चों। तो अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि सार्वंतर क्या है। तो सार्वंतर को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं कॉमन डिफरेंस इसे बोला जाता है, ठीक है ना। कॉमन डिफरेंस इसे कहते हैं अंग्रेजी में C O double M O N और D I double F E R E N C, ये इस, इसकी स्पेलिंग है, ठीक है ना। कॉमन डिफरेंस इसे बोलते हैं इंग्लिश में। तो सार्वंतर का मतलब होता है कि वह निश्चित संख्या जो एपी में जोड़ी या घटाई जाती है उसे हम लोग सार्वंतर कहते हैं, ठीक है ना, वो सार्वंतर कहलाती है। तो जैसा कि हमने यहाँ पे बताया था कि एपी के लिए हम लोग क्या करते हैं कि किसी एक निश्चित संख्या को जोड़ या घटा करके अगली संख्या प्राप्त करते हैं। तो जो निश्चित संख्या जोड़ जोड़ने या घटाने पे हमारी एपी बनती है, जो समांतर श्रेणी वो प्राप्त होती है, उसी को हम लोग सार्वंतर कहते हैं, ठीक है। तो अगर ये हमारा एपी है, या अगर ये हमारा कोई एपी है, A one, A two, A three, A four, इस तरह से ये हमारा एपी है, तो इसका अगर हमको सार्वंतर बताना है तो सार्व अंतर बराबर क्या हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पे A two minus A one, क्यों? क्योंकि हमने इसमें कोई निश्चित संख्या जोड़ जोड़ी या घटाई है तब हमारा ए टू बना है, फिर इसमें कोई निश्चित संख्या जोड़े घटाए तो ए थ्री बना है, फिर इसमें कोई संख्या जोड़े घटाए तो ए फोर बना है। तो यहाँ पे जितने भी पद हैं उन सब के लिए जो है हम लोगों को क्या करना होगा, ये चीज़ बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सार्वंतर माने A two minus A one लिखेंगे। फिर ये बराबर होना चाहिए किसके, ये बराबर होना चाहिए आपका A three minus A two के, A three minus A two, फिर उसके बाद ये जो है बराबर होना चाहिए किसके, A four minus A three के। तो ऐसे ही हम लोग दूसरे वाले में से पहले वाले को घटाएंगे, सब में दूसरे वाले से पहले वाले को घटाते चलेंगे तो हमारा जो है सार्वांतर प्राप्त होता चल जाएगा। तो अगर हम लोग ए टू में से ए वन को घटाते हैं तो बच्चों आपने देखा है कि ए टू क्या है, ए प्लस डी है और ए वन क्या है, ए है। तो अगर यहाँ से हम लोग प्राप्त करते हैं तो A two minus A one क्या हो गया, ए टू मतलब हो गया ए प्लस डी और ए वन मतलब हो गया कि ए। देखिए ए वन का मतलब क्या है, ए वन का मान क्या है, ए है, तो माइनस ए हो जाएगा। तो ए से ए यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा और इस तरह से क्या बचेगा हमारे पास, डी। फिर अगर इसी तरह से A three minus A two है तो ए थ्री बच्चों क्या है, ए प्लस टू डी है, ए प्लस टू डी हो गया ए थ्री, और फिर ए टू क्या है बच्चों, ए प्लस डी है ए टू, तो ब्रैकेट में फिर हम लोग देंगे ए प्लस डी। अब इसके बाद क्या करेंगे, ब्रैकेट हटा लेते हैं हम लोग, तो ये माइनस ए हो जाएगा, माइनस डी हो जाएगा, ए से ए कट गया और टू डी में से डी को हम लोग घटा देंगे तो क्या बचेगा, डी। तो यहाँ पे ऐसे ही हमारा A four minus A three करेंगे, वहाँ पर भी डी बचेगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये हमारा सार्वांतर हो गया। देखिए सबके लिए डी डी ही प्राप्त होगा। तो सार्वांतर को हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं, डी से ही प्रदर्शित करते हैं, जैसा कि मैंने पीछे आप सभी लोगों को बताया भी है, ठीक है ना। तो इसे हम लोग सार्वांतर कहते हैं। अब हम लोग एक दो एग्जाम्पल लेंगे और उसके सहायता से जो हम लोग इसे अच्छे तरीके से समझेंगे। तो बच्चों ये हमारा पहला एग्जाम्पल है कि ए पी तीन बटे दो, एक बटे दो, माइनस एक बटे दो, माइनस तीन बटे दो के लिए प्रथम पद ए और सार्वंतर डी बताना है हम लोगों को। तो जैसा कि हमने बताया था कि जो सबसे पहला पद होता है उसी को हम लोग प्रथम पद कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पे जो हमारा प्रथम पद हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये आपका तीन बटे दो ही हो गया प्रथम पद, ठीक है। सार्वंतर बताना है हम लोगों को, सार्वंतर, और इसे हम लोग डी से प्रदर्शित करते हैं। और इसके लिए हमने आपको बताया है कि हमेशा दूसरे में से पहले को या तीसरे में से दूसरे को या चौथे में से तीसरे को, यानी कि हमेशा अगले वाले में से पहले वाले को घटा देंगे तो आपका सार्वंतर आ जाएगा। तो हम यहाँ पे घटा दे, देखिए एक बटे दो में से हम लोग घटा देंगे, माइनस कर देंगे तीन बटे दो को, तो इस तरह से हमारा ये सार्वंतर बन गया। क्योंकि नीचे बराबर है तो इसका एलसीएम दो ही होगा और एक माइनस तीन हो जाएगा, यानी कि माइनस दो बटे दो, और ये कट के कितना हो गया माइनस एक। ये आपका जो है सार्वंतर प्राप्त हुआ माइनस एक, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आपको ये चीज़ जो है समझ में आ गई होगी। इसके बाद देखिए बच्चों हमारा पे ये दूसरा एग्जाम्पल है कि संख्याओं की निम्नलिखित सूचियों में से कौन-कौन से एपी नहीं है, यदि इनमें से कोई एपी है तो उसके अगले दो पद लिखिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसे सॉल्व करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पहले वाले को हल करते हैं। पहले तो हमको चेक करना है कि एपी में है या नहीं है। यदि वो एपी में है तो उसके अगले दो पद लिखने हैं, यदि नहीं है तो नहीं लिखने हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि कैसे पहचानेंगे कि ये एपी में है कि नहीं है, ठीक है। तो हम इसके लिए क्या करते हैं हमेशा, जैसा कि हमने आपको बताया है कि इसका अगर सार्वांतर बराबर हो जाएगा तो वो एपी में होगा, ठीक है। तो ये हमारा जो है सार्वांतर A two minus A one ये होता है सार्वंतर, तो ये क्या हो जाएगा, दस माइनस चार हो जाएगा और ये हमारा छः होगा, ठीक। A three minus A two ये भी हमारा सार्वंतर होता है, तो सोलह माइनस दस ये भी छः हो गया। A four minus A three ये भी सार्वंतर होता है, बाईस माइनस सोलह हो जाएगा और ये भी छः हो जाएगा, क्योंकि देखिए ये हमारा ए वन है, ये ए टू है, ए थ्री है और ये वाला ए फोर है, ऐसे करके चल जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, सब में सिक्स ही प्राप्त हो रहा है, ठीक है ना। तो इसका मतलब है, तो लिख सकते हैं हम लोग प्रत्येक बार, प्रत्येक बार सिक्स प्राप्त होता है, ठीक है, प्राप्त होता है, अतः ap में है, ठीक है ना, ap में है। तो यदि यह ap में है तो इसके बाद हमको अगले दो और पद लिखने हैं, ठीक है ना, इसके अगले दो पद और लिखने हैं, तो इसके अगले पद हो जाएंगे। और साथ ही में अगर ap में है तो और इसका सार्वंतर जो हो गया, अगर हमको सार्वंतर भी बताना हो तो सार्वंतर बता सकते हैं, ये कितना है, छः हो गया। तो अगले दो पद जो हो जाएंगे, अगले दो पद, तो सबसे लास्ट वाला पद कितना है, बाईस, बाईस में हम लोग छः जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, और अब हमारा अट्ठाईस वाला लास्ट बन गया। और इसके बाद हम क्या करेंगे कि अट्ठाईस में फिर छः ऐड कर देंगे, ठीक है। तो जब अट्ठाईस में फिर हम लोग छः ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, चौंतीस। तो अगले ये दो पद होंगे इसके, अट्ठाईस और चौंतीस अगले दो पद होंगे, ठीक है ना। इसके बाद हम लोग देखते हैं दूसरा जो हमारा उदाहरण है, यहाँ पर भी हमको यही करना है कि पहले ये चेक करना है कि ये जो हमारा ap में है या नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ भी हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखिए ये ए वन हो गया, ये ए टू हो गया, ए थ्री हो गया, ये ए फोर है, ये ए फाइव है। तो A two minus A one करते हैं पहले। तो ए टू का जो मान है वो क्या है, दो है। ए वन का जो मान है माइनस दो है, और यहाँ पे एक ऑलरेडी माइनस है तो माइनस फिर माइनस दो हम लोग ब्रैकेट में लिखेंगे, ठीक है ना। तो ये माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, तो ये कितना हो गया, चार हो गया। फिर उसके बाद हम क्या लिखेंगे, A three minus A two, A three minus A two लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा ए थ्री है वो कितना है, माइनस दो है, और ए टू वो कितना है, फिर यहाँ माइनस का चिन्ह लगाना है, ये ए टू जो है दो है, ये कितना हो गया, माइनस चार हो गया। तो अब हमें आगे जाने की आवश्यकता ही नहीं, क्यों, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये चार है और ये माइनस चार है, यानी कि A two minus A one ये बराबर नहीं है A three minus A two के। इसका मतलब है कि सार्वंतर यहाँ पे बराबर नहीं हो रहा है। तो इसे हम लोग क्या कहेंगे कि ap नहीं है, ठीक है ना, ये ap नहीं है। तो आशा करते हैं कि ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप इस तरह से जो है पहचान सकते हैं कि कौन सी जो सूची है वो समांतर श्रेणी है और कौन सी सूची समांतर श्रेणी नहीं है, ठीक है। एक चीज़ और आप लोग बच्चों ध्यान देंगे कि जो हमारा सार्वंतर होता है वो जो सार्वंतर है धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है, ठीक है। यानी कि जो हमारा सार्वंतर है वो क्या हो सकता है, सार्वंतर जो आपका धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य, ये तीनों चीज़ें हो सकता है, ठीक है। अब फिर हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। इसके बाद बच्चों ये हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि यदि किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद 10 और सार्वंतर 6 है तो उसके तीन अन्य पद क्या होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारा क्या दिया है कि जो हमारा प्रथम पद है बच्चों वो क्या दिया है, प्रथम पद को ए से या ए वन से दिखाते हैं और ये हमारा क्या दिया है 10, ठीक। और हमारा जो सार्वंतर है और इसे हम लोग दिखाते हैं डी से, और ये क्या हमारा दिया गया है यहाँ पे 6 दिया गया है। तो हमें तीन अन्य पद भी बताने हैं। तो अगर हम लोग सिंपल में ही इसे अगर लिखना चाहें तो पहला जो हमारा पद है वो 10 हो जाएगा, फिर हम लोग 10 में 6 जोड़े देंगे तो 16 हो गया, फिर 16 में 6 जोड़ देंगे तो 22 हो जाएगा, फिर 22 में 6 जोड़ देंगे तो हम लोग 28 हो जाएगा। तो ये हमारे तीन अन्य निकल गए, ठीक। इसे आप प्रूफ भी कर सकते हैं। तो देखिए प्रथम पद अगर ये ए हो गया तो जो दूसरा पद हो जाएगा उसे हम लोग क्या लिखते हैं, ए प्लस टू डी लिखते हैं, सॉरी ए प्लस डी लिखते हैं दूसरे पद को। तो ये ए जो है हमारा प्रथम पद हो गया और डी जो है सार्वांतर हो गया, तो ये क्या हो जाएगा 16। तीसरा जो पद होता है उसे हम लोग लिखते हैं ए प्लस टू डी लिखते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा दस प्लस दो गुणे छः हो जाएगा, तो दस प्लस बारह हो गया और जोड़ेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा बाईस हो जाएगा, ठीक है ना। फिर इसी तरह से जो चौथा पद होता है उसे हम लोग ए प्लस थ्री डी लिखते हैं, तो ए जो है दस हो गया प्लस तीन गुणे डी छः हो गया, तो दस प्लस अट्ठारह हो गया और फिर ये हमारा क्या हो जाएगा अट्ठाईस हो गया। तो अगर इसे हम लोग एक साथ मिला करके लिखते हैं लिखते हैं तो जो प्रथम पद है वो दस है, द्वितीय पद क्या हो गया सोलह, तृतीय पद क्या हो गया बाईस और चतुर्थ पद क्या हो गया अट्ठाईस, जैसा कि हमने यहाँ पे प्राप्त किया था, ठीक है ना। तो आशा करते हैं कि ये चीज़ें जो आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। और इसके बाद हम लोग अगली वीडियो में प्रश्नावली पाँच दशमलव एक को पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।